अक्सर हमने देखा है कि लोग अपने चेहरे पर तरह तरह के ब्यूटी प्रोडक्ट्स लगाते हैं, जिससे उनका चेहरा चमक उठता है, लेकिन वही लोग अपने हाथों को नज़रअंदाज कर देते हैं। ऐसे में चेहरे पर बढ़ती उम्र के लक्षण नजर नहीं आते, लेकिन हाथों की त्वचा ढीली पड़ जाती है। धूल, मिट्टी, प्रदूषण और बढ़ती उम्र की वजह से हाथों का ख्याल रखना भी बेहद जरूरी है। तो चलिए आज की video में हम आपको चार ऐसे आसान हैंड केयर टिप्स बताने वाले हैं, जिससे आप अपने हाथों की त्वचा को मुलायम और चिकना बना सकते हैं। लेकिन video शुरू करने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारा ये video पसंद आता है तो video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए video को शुरू करते हैं। कठोर मौसम और सूरज की किरणों के सीधे संपर्क में आने जैसे कई कारणों से हाथ रूखे हो सकते हैं और आजकल बाजार में कई क्रीम और लोशन उपलब्ध हैं जो उन्हें मुलायम बनाने का दावा करते हैं। हालांकि इनका असर ज्यादा देर तक नहीं रहता और इसीलिए आज हम आपके लिए कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे लेकर आए हैं जिनकी मदद से आप अपने हाथों की कोमलता को लंबे समय तक बनाए रख सकते हैं। तो आइए फिर उन नुस्खों के बारे में जानते हैं। नंबर वन, बादाम के तेल का करें इस्तेमाल। बादाम के तेल में फैटी एसिड और विटामिन ई मौजूद होता है, जो त्वचा को हाइड्रेट रखने के साथ साथ इसे मॉइस्चराइज भी रखता है। हाथों को कोमल बनाए रखने के लिए बादाम की कुछ बूंदें लें और इसे अपने हाथों पर तब तक रगड़ते रहें जब तक कि यह हाथों में पूरी तरह से समा ना जाए। इस प्रक्रिया को नियमित रूप से दिन में कम से कम एक बार करें। बादाम के तेल का इस्तेमाल करने से आपके हाथों की कोमलता बनी रहेगी। नंबर टू, शहद भी करेगा मदद। शहद एक बेहतरीन आयुर्वेदिक औषधि है जिसका इस्तेमाल आंतरिक स्वास्थ्य के साथ साथ त्वचा के लिए भी फायदेमंद माना जाता है, क्योंकि इसके पोषक तत्व त्वचा को हाइड्रेट रखने में मदद करते हैं। यह रूखे हाथों को मुलायम बनाने में भी सहायता प्रदान करता है। इसके लिए एक चम्मच शुद्ध और कच्चा शहद लेकर उसको अपने हाथों पर रगड़ें। अच्छे परिणाम के लिए इस प्रक्रिया को दिन में कम से कम एक या दो बार दोहराएं। नंबर थ्री, जैतून का तेल भी आएगा काम। जैतून का तेल एंटीऑक्सीडेंट और एंटी एजिंग पोषक तत्वों से भरपूर माना जाता है, जो आपके हाथों को कोमल और मुलायम बनाने में मदद करता है। जैतून के तेल का इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले एक छोटी चम्मच चीनी और एक बड़ी चम्मच जैतून का तेल लें और इसके मिश्रण को अपने दोनों हाथों पर धीरे-धीरे रगड़ें। दो तीन मिनट के बाद हाथों को ठंडे पानी से धो लें। ऐसा करने से आपके हाथों की कोमलता बरकरार रहेगी। नंबर फोर, एलोवेरा भी होता है फायदेमंद। एलोवेरा अपने हीलिंग और हाइड्रेटिंग गुणों के लिए जाना जाता है और त्वचा की सूजन को कम करके उसे मुलायम बनाए रखने में भी काफी हद तक मददगार साबित हो सकता है। ये लाभ पाने के लिए थोड़ा सा एलोवेरा जेल लें और इससे अपने हाथों पर मसाज करें। जब यह त्वचा में अच्छे से समा जाए तो अपने हाथों को गुनगुने पानी से धो लें। दिन में कम से कम एक बार ऐसा करना काफी फायदेमंद हो सकता है। एलोवेरा के इस्तेमाल से आपके हाथों की त्वचा मुलायम और सुंदर बन जाएगी। तो दोस्तों ये थे कुछ ऐसे घरेलू उपाय जिन्हें अपनाकर आप अपने हाथों की त्वचा को मुलायम और चिकना बना सकते हैं। ये घरेलू उपाय आपको कैसे लगे नीचे comment करके हमें जरूर बताना और ऐसे इंटरेस्टिंग video के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मैं मिलता हूं आपसे अगले video में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।